वेल्कुम प्येजनल स्टोकर्ष तो गैज यहां पर अगर बात पर एक एनर्जी की तो आज जो है हलका सा डाउन फॉल इसमें देखने को मिला मारकेट की कंडिशन दो दिन से काफी खराब है एक दिन जो की मने को मारकेट जो है करीब तेरा सो पॉंट की आसपास डम थी और अगर बात करें आज की एक उक्टोबर की बात करें तो करीब जो डमपिंग है वो करीब तीन सो पॉंट की आसपास तक भी पहुच गई थी and at the end जो market बंद हुई है वो करीब 40-50 point downside पर बंद हुई है अगर बात कर एक एनरजी की तो peak था of course जो की sensex peak पे था इसके अलावा जो है काफी सारे shares पे pressure था बट यहाँ पर EK energy की बात करें तो एक महीने में करीब 5% का downfall ही देखने को मिला है and share जो है करीब 10-15% के आसपास भी downfall में चल रहे थे बट यहाँ पर EK energy में ज़्यादा downfall नहीं था तो इसके अलावा जो है company में एक बड़ी announcement हुई है and जल्द ही चीजें जो है कुछ सही direction में जाने के chances लग रहे हैं तो guys वो कौन सी announcement है जिसकी वजह से यहाँ पर यह सब देखने को मिल सकता है तो guys पूरा discussion इस वीडियो को तो करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करना मत पून है तो आज की बात करें तो guys 312 रुपे चैनल पैसे इसका आज का यह लो की बात करें 308 रुपे पांच पैसी का लो अगर बाउनी खाई की बात करें 508 रुपे इसका बा सामों पे आपको मार्केट में यह शेर मिल रहा है छे महीने की बात करें तो करीब साड़े 19 परशेंट की आसपास इसमें डाउनपोल देखने को मिला है एड़ अगर बात करें इसके अलावा इसके अनलेसिस की तो guys आज वोल्यूम ट्रेड हुआ है वो करीब साड़े 19 अज इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर डिलिवरी की तो guys यहाँ पर डिलिवरी परशेंटेज देरे देरे इंक्रीज हो रहा है यानि कि एक महीने के डिलिवरी परशेंटेज की बात करें तो करीब 65 परशेंट के आसपास है एंड 66 परशेंट के आसपास एक वीक का और ए स्टेंडलोन यहांनि की एकलोते अपने दाम पर कंपणी जो है क्या कुछ कर रही है तो डाउन फोल में एक्तालिस करोड का रेवेटिञ किया है चीजिए और का चाल रहा है तो कौईज यहां पर क्वाटेशन की बात करें तो कृटरली रिजल्ट की करें तो तो कौन्सोड्र का profit earn किया है जून कोटर में EPS की situation भी काफी हद तक net profit वाली है शेयर ओल्डिंग के बात करें प्रवोटर के holding decrease हुई है हलकी सी जून कोटर में FIA की holding की बात करें तो कोई चेंड नहीं है करीब एक साथ से DA की बात करें तो यहाँ पर zero है holding and अगर बात करें public की तो public holding में कोई चेंड नहीं है and others की बात करें तो others की holding आई यह 0.01% के साथ जो की जून कोटर में इसके लावा यहाँ पर जो की पीश कंपनियों के बात करें ITC, Greshim, Reliance Industry, Partially Paid and SRF इसकी पीश कंपनिया मार्केट में मौजूद है and अगर बात करें इसकी total equity की तो गैस total equity जो है ज्यादा नहीं है करीब करीब जो इसकी total equity है वो करीब ओने तीन करोड के आसपास की equity of course market में है and of course इसके अलावा जो है दो करोड से जादा जो है प्रोटर प्रोटर ब्रूटर के पास है and छोटी सी equity जो है वो पबलिक के पास मौजूद है जिसमें FII, DA, अधर शबकुछ इसमें include है and अगर बात करें इसके news की तो guys trading window closure का यहाँ पर जो कि announcement किया जा चुका है तो जब देखना बाकी यह है कि इसका result कब आएगा September quarter जो की already end हो चुका है तो guys यहाँ पर जल्द ही result आने के chances है क्योंकि यह notification window closure का notification दिया जा चुका है तो guys यहाँ पर कभी भी जो है इसकी date announce की जा सकती है पिछले अगर record की बात करें तो guys यहाँ पर पिछले जो की result की बात करें तो November में इसका result आया था करीब second quarter में आप देखना बाकी यह है कि अब जो है result कब आता है क्योंकि पहले जो result है वो काफी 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 time लगा दिया था क्योंकि काफी बड़ा लोचा जो की financial में हुआ था just because of जो की carbon credit की accounting को लेके C.A. ने resignation दिया उसके बाद नया C.A. हाइर हुआ उसके बाद दोबारा से resignation तो काफी सारी चीजें चली and जो की carbon credit के accounting process को लेके अभी भी चीजें जो है ऐसे ही डगमगा रही है अब देखना बाकिये है कि क्या कब कुछ होने वाला है and of course जो की आने वाले टाइम में carbon credit की demand जो है वो काफी जादा होने वाली है क्योंकि जिस तरीके का जो अभी pollution और climate change को लेके चीजें जो है काफी worldwide चीजें जो की discussion में है तो guys मेरे इस आपसे आने वाले टाइम में एक बड़ी demand जो है देखने को मिल सकती है and अभी जो level है थोड़ा थोड़ा करके long term perspective से आप इसमें invest कर सकते हैं एक अच्छा profit कमाने के लिए so thanks to all for watching the videos please take a like comment share and subscribe thank you take care